अगर आपने पहले से udyog aadhar registration कराया था और आपका सर्टिफिकेट कहीं खो गया है, कैसे दोबारा वो डाउनलोड किया जाएगा। साथ ही साथ अगर आप जानना चाहते हैं कि किस तरह से पुराने udyog aadhar को udyam registration की नई वेबसाइट पर re registration कराना है, तो ये वीडियो आपके लिए है। ये वीडियो उन लोगों के लिए ख़ास है जिन्होंने 1 जुलाई 2020 से पहले udyog aadhar सर्टिफिकेट बनवा रखा था और अभी तक udyam registration की नई वेबसाइट पे री रजिस्टर नहीं कराया है। और साथ ही अगर आपका पुराना udyog aadhar सर्टिफिकेट कहीं खो गया है, उसको कैसे दोबारा डाउनलोड किया जाएगा और अपडेटेड डिटेल्स के साथ किस तरह से नई वेबसाइट पे री रजिस्टर किया जाएगा, पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आप फर्स्ट टाइम msme registration करना चाहते हैं और वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आई बटन प्रेस करके वो वीडियो देख सकते हैं, आपको पूरी जानकारी उस वीडियो में मिल जाएगी नए रजिस्ट्रेशन के बारे में। तो पहले बात करते हैं कि पुराना udyog aadhar सर्टिफिकेट कैसे डाउनलोड होगा, क्योंकि री रजिस्टर करने के लिए हमें UAM number यानी udyog aadhar मेमोरेंडम नंबर की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि सर्टिफिकेट पे दिया गया होता है। अगर आपके पास ये सर्टिफिकेट मौजूद है तो आप इस वीडियो का कुछ हिस्सा स्किप कर सकते हैं, और अगर नहीं तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं कैसे पुराना udyog aadhar सर्टिफिकेट डाउनलोड किया जाता है।
सबसे पहले आपको udyam registration की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है, फिर आपको सबसे नीचे forgot उद्यम या UAM number पे आना है। यहाँ पे udyog aadhar मेमोरेंडम वाला ऑप्शन आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे ईमेल और मोबाइल नंबर पूछेगा, मैं यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल के मोबाइल नंबर यहाँ फिल कर लेता हूँ और वैलिडेट एंड जनरेट OTP करता हूँ। जैसे ही मैं OTP generate करूँगा, एक OTP मेरे मोबाइल पे आएगा, वो OTP यहाँ फिल करके OTP validate करना है। यहाँ देखिए नीचे रजिस्ट्रेशन नंबर और एंटरप्राइज़ का क्या नाम है ये शो हो गया है। अब आपको यहाँ से कॉपी करके आपको फिर होम पेज पे आना है और यहाँ प्रिंट एंड वेरीफाई में प्रिंट UAM certificate पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको इंटर योर UAM number मांगेगा, आप यहाँ पे वो रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर लें और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यहाँ डालने के बाद सबमिट बटन पे क्लिक करें तो ये देखिए आपका सर्टिफिकेट दोबारा से डाउनलोड हो गया है। यहाँ पे इस सर्टिफिकेट में पूरी डिटेल दे रखी है, आप यहाँ से इसको सेव कर सकते हैं या प्रिंट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसको सेव कर लेता हूँ एज PDF।
अब आपके पास सर्टिफिकेट डाउनलोड हो गया है, साथ ही मिल गया है UAM number. किस तरह से आपको नई वेबसाइट पे री रजिस्टर करना है तो चलिए आइए देखते हैं। उससे पहले आपको कुछ अपडेटेड डिटेल्स रेडी कर लेनी है, जैसे आपको आपका PAN number, mobile number, email ID, आपके बिजनेस में कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉय एम्प्लॉयड हैं, साथ ही साथ आपके प्लांट एंड मशीनरी में कितना इन्वेस्टमेंट हो रखा है, ये सारी चीज़ें आपको रेडी कर लेनी है, क्योंकि फॉर्म भरते वक्त ये सारी चीज़ें वहाँ पे फिल करनी पड़ेगी। और साथ ही अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें, क्योंकि इस चैनल पे आए दिन नई नई वीडियोस इस तरह की आती रहती है। तो बाकी का प्रोसेस जानने के लिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे।
udyam registration के वेबसाइट में नीचे for those who already having registration as UAM वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको udyog aadhar संख्या, udyog aadhar नंबर यहाँ पे डालना है। मैं इस पर जल्दी से फिल कर लेता हूँ। उसके बाद आपको ओटीपी आपके मोबाइल पे चाहिए या ईमेल पर चाहिए, वो सेलेक्ट करना है। फिर वैलिडेट एंड जनरेट ओटीपी करना है। आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करना है और वैलिडेट ओटीपी वाला ऑप्शन क्लिक करना है। जैसे ही आप वैलिडेट करेंगे उसके बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। नीचे आपके पास पहले से udyog aadhar मेमोरेंडम है, हाँ है, तो उसको माइग्रेट करना है, उसको ऑप्शन पे सेलेक्ट करके आगे बढ़ेंगे। फिर आपको यहाँ पे अपना इंडिविजुअल पैन नंबर भरना है, तो मैं यहाँ अपना इंडिविजुअल पैन नंबर भर लेता हूँ। चेक मार्क लगा हुआ है, फिर वैलिडेट पैन करना है। पैन वैलिडेट करने के बाद आपका पैन सक्सेसफुली वेरीफाइड हो गया है। फिर आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं। यहाँ पे देखिए आपका नाम ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ आएगा। उसके बाद आपने पुराना पहले का आईटीआर फाइल किया है बीस इक्कीस का, वो यस है ऑटोमेटिक। किस टाइप का आईटीआर है, आईटीआर फोर है, क्या आपके पास जीएसटी नंबर है, नहीं है या एग्जाम्प्ट है, तो मेरे पास है तो मैं इसको यस कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल करना है। आप चाहें तो यहाँ पे कोई और मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं वही डाल रहा हूँ। और एक ईमेल आईडी में मैं यहाँ पे फिल कर लेता हूँ। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालने के बाद फिर मैं स्क्रॉल करूँगा। फिर यहाँ पे आपको सोशल कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। मैं ओबीसी यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद जेंडर, मेल, दिव्यांग है कि नहीं, यस या नो इस पर करना है। यहाँ पे देखिए आपका नाम ऑटोमेटिक शो कर रहा है और आपको यहाँ पे यूनिट का नेम और नंबर शो कर रहा है। उसके बाद आपको फिर से लोकेशन सेलेक्ट करनी है और फिर आपका यूनिट किस जगह पे आपका प्लांट का लोकेशन है वहाँ का एड्रेस आपको यहाँ फिल करना है। आप अपने हिसाब से अपना लोकेशन ऑफ प्लांट यहाँ फिल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ जल्दी जल्दी लोकेशन सेलेक्ट करके पूरा एड्रेस यहाँ पे फिल कर लेता हूँ।
यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट ऐड प्लांट, तो ये देखें यहाँ पे यूनिट ऐड हो गया, यहाँ पूरा शो कर रहा है। इसी तरह से आपका ऑफिशियल एड्रेस ऑफ एंटरप्राइज़ कहाँ का है, तो मेरा दोनों ही केस में सेम है, तो मैं सेम एड्रेस ऊपर और नीचे दोनों में सेम तरीके से यहाँ फिल कर लेता हूँ। Block Varanasi, road street Varanasi, pin, state Uttar Pradesh, district Varanasi. अब यहाँ पे पूछ रहा है आपका पहले से UAM number है, तो हाँ है, तो मैंने यहाँ पे प्रीवियस UAM number select करके वो UAM number, udyog aadhar memorandum number यहाँ पे आपको फिल कर लेना है। तो मैं यहाँ जल्दी से UAM number fill कर लेता हूँ। अब यहाँ पे कब आपका बिज़नेस इनकॉर्पोरेशन हुआ, तो देखिए सर्टिफिकेट पे दिया हुआ है, आपको सेम वही डेट ऑफ कमेंसमेंट यहाँ पे देख कर फिल कर लेनी है। तो डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन 1/4/2012 और मेरा कमेंसमेंट डेट भी सेम है, तो मैं इसको भी 1/4/2012 कर लेता हूँ। फिर नीचे बैंक की डिटेल आपको फिल करनी है, तो मैं यहाँ जल्दी से बैंक डिटेल फिल कर लेता हूँ। Union bank of India, bank का नाम, उसके बाद IFSC code, UBIN, blur और अकाउंट नंबर। तो यहाँ अकाउंट नंबर फिल करने के बाद मेजर एक्टिविटी ऑफ यूनिट क्या है, मैन्युफैक्चरिंग सेलेक्ट करने के बाद आपको NIC code यहाँ पे सर्च करना है। इसको बहुत ध्यान से सर्च करेंगे। तो मैं कॉस्मेटिक कैटेगरी में जा रहा हूँ, तो मैंने यहाँ करने के बाद देखा तो ये देखिए ट्रेडिंग पे ऑलरेडी क्लिक हो के आया है और ये कॉस्मेटिक वाला NIC code है। तो इसको यहाँ पे ऐड एक्टिविटी कर लेंगे। ऐड एक्टिविटी करने पे देखिए यहाँ पे पहले जो था सर्विस पे था तो वो गलत था, मैं उसको वहाँ कैंसिल करके पुराना वाला डिलीट कर लेता हूँ। अब जो मेरा है ये ट्रेडिंग वाला NIC code मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया है। उसके बाद नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयड कितने हैं आपके बिज़नेस में, मेल दो, फीमेल कोई नहीं है, अदर कोई नहीं है। उसके बाद नीचे आपके बिज़नेस में प्लांट एंड मशीनरी में कितना इन्वेस्टमेंट है और आपका टर्नओवर बीता, बीते साल कितना था वो ऑलरेडी नीचे शो कर रहा है। तो मैं प्लांट एंड मशीनरी में इन्वेस्टमेंट एक लाख डाल देता हूँ और साथ ही साथ मेरा टर्नओवर ऑटोमेटिक नीचे शो कर रहा है, तो उसको मैं कोई छेड़छाड़ नहीं करूँगा और नीचे सब जगह नो कर देता हूँ।
उसके बाद चेक मार्क है, सबमिट एंड जनरेट ओटीपी का ऑप्शन आ गया है, इसको सिलेक्ट करके सारी चीज़ें सही हैं तो मैं ओके पे क्लिक करूँगा। ओके पे करने के बाद आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको यहाँ फिल करना है और नीचे दिया गया कैप्चा को भी टाइप करके नीचे दिए गए कैप्चा को टाइप करके फाइनल सबमिट करना है। तो आपने देखा किस तरह से हमने खोया हुआ सर्टिफिकेट डाउनलोड किया और पुराने udyog aadhar को किस तरह से नई वेबसाइट पे माइग्रेट करके री रजिस्टर किया। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। कोई सवाल है, कोई सजेशन देना चाहते हैं तो उसका इंतज़ार रहेगा। इसी तरह की और भी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर विजिट करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।